दोस्तों, आपने ब्लैकमेलिंग का नाम तो सुना होगा। ज़्यादातर बहुत सारे लोग ब्लैकमेलिंग करके दूसरे इंसान का फ़ायदा उठाते हैं और कई बार वह ब्लैकमेलिंग करने का जो तरीका होता है वह उस इंसान की जान को आफत बन जाता है। न जाने कब कब उस इंसान को अपनी जान गंवा देनी पड़ती है, इसका पता भी नहीं चलता है। तो दोस्तों, इसी से संबंधित आज की जो घटना है, एक जो लड़की होती है वह चार दिन तक एक लड़के के साथ संबंध बना रही होती है, खूब अय्यासियां कर रही होती है और चिकन, शराब, इन सब चीज़ों की पार्टी कर रही होती है। तभी अचानक ऐसा होता है कि उस लड़की को वह लड़का कुल्हाड़ियों से बोटी बोटी करके काट करके अलग कर देता है। आखिर ऐसा क्या हुआ, इस घटना की पूरी सच्चाई जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना है madhya pradesh के एक railway station की। उसका नाम मैं आपके समक्ष नहीं लूंगा, वह गोपनीय रखने की बात है। दोस्तों, उस railway station के ट्रैक पर सुबह सुबह पुलिस को इंफॉर्मेशन मिलती है कि किसी मानव अंग के टुकड़े टुकड़े कटे हुए पड़े हैं रेलवे ट्रैक के ऊपर, रेल की पटरियों के ऊपर। पुलिस आती है, मामले की छानबीन करती है तो पुलिस आकर देखती है कि एक शरीर के टुकड़े टुकड़े कटे हुए पड़े हैं और दूर दूर तक फैले हुए पड़े हैं। पुलिस उन अंगों को बीनती है, उनको एकत्रित करती है तो पुलिस को पता चलता है कि यह जो अंग हैं यह एक औरत के अंग हैं। दोस्तों, पुलिस उसकी छानबीन में जुट जाती है, पता लगाती है कि यह औरत कौन है, कहां से आई है, क्या इसका नाम है, लेकिन पुलिस को कोई भी क्लू नहीं मिल पाता है। उसके बारे में कोई भी जानकारी किसी के पास पुलिस को नहीं मिलती है। तभी दोस्तों पुलिस मामले की छानबीन कुछ और जोरों पर करती है और वहां पर आसपास में लगे हुए सीसीटीवी कैमरों को पुलिस खंगालने लगती है। उनमें ज़्यादातर सीसीटीवी कैमरों में कुछ नहीं मिलता पुलिस को, लेकिन एक सीसीटीवी कैमरे में उसको कुछ ऐसा दिखाई देता है पुलिस को जो थोड़ा सा सोचने पर मजबूर कर देता है। वहां पर एक कर्मचारी, जो रेल का कर्मचारी है, वह एक बोरे में कुछ लेकर जाता है रेलवे ट्रैक की तरफ, लेकिन जब वापस आता है तो उसके हाथ में वह बोरा नहीं था, वह खाली था। तो पुलिस का शक उस इंसान के ऊपर चला जाता है। फिर पुलिस उस इंसान का पता लगाती है तो वह इंसान तो वह इंसान वहीं पर रेल कर्मचारी था। उसका नाम था राम प्रकाश, जिसकी उम्र थी चालीस साल। उसके चार बच्चे थे और वह स्टेशन पर रहकर रेलवे कर्मचारी के पद पर नियुक्त था, वहीं पर अपना काम किया करता था। पुलिस उसके पास जाती है पूछताछ के लिए, उसको अपने पास पूछताछ के लिए बुलाती है। तुम बोरे में क्या लेकर जा रहे थे और फिर उधर से जब तुम आए थे तो तुम्हारे हाथ में कुछ भी नहीं था। लेकिन दोस्तों, कर्मचारी पुलिस वालों के सामने बहाने भर देता है कि उस बोरे में कुछ सामान था, कुछ औजार थे, और पुलिस वालों का उसके ऊपर यकीन भी नहीं था कि भाई यह कातिल होगा। पुलिस वाले तो एक नॉर्मल बात समझ रहे थे कि कर्मचारी है, कुछ काम धंधे के लिए अब इधर उधर जाना पड़ता है और गया होगा कहीं ना कहीं।
लेकिन दोस्तों, जैसे ही वह कर्मचारी पुलिस को बेवकूफ़ बना देता है, उसके बाद पुलिस वाले उसके उस क्वार्टर पर जाते हैं जहां पर वह स्टेशन में जिस क्वार्टर में रहता है। वहां जाकर जांच पड़ताल करते हैं तो वहां जाकर देखते हैं कि कुछ चूड़ियां टूटी हुई फर्श के ऊपर पड़ी होती हैं। यह बात देखकर पुलिस का माथा ठिनकता है और फिर पुलिस उसको दोबारा से पूछताछ के लिए बुला लेती है राम प्रकाश को। अब पुलिस सीधा उससे यह कहती है कि हमें पता लग गया है कि उस औरत का कत्ल तूने ही किया है, तुम सच सच बता दो तुमने आखिर ऐसा क्यों किया। दोस्तों, यह बात राम प्रकाश जब पुलिस के मुंह से सुनता है तो वह परेशान हो जाता है, क्योंकि चोर की दाढ़ी में तिनका होता है, उसको वहम लगा रहता है हमेशा कि किसी को पता ना चल जाए। दोस्तों, राम प्रकाश सारी घटना पुलिस के सामने बयां कर देता है, कहता है कि यह औरत कई दिन पहले, चार पांच दिन पहले स्टेशन पर आई थी और यह भीख मांग रही थी इधर उधर और भीख मांगकर अपने पेट को भर रही थी। मेरी नज़र इसके ऊपर पड़ती है, मैं इससे बतियाने लगता हूँ, इसके पास बैठकर बातें करने लगता हूँ और तभी मैं इसको अपने क्वार्टर पर खाना खिलाने के तभी मैं इसको खाना खिलाने के लिए अपने क्वार्टर पर लेकर आ जाता हूँ। यह खाना खाती है, इसका पेट भर जाता है, यहीं पर सो जाती है। फिर रात को मैं इसके साथ संबंध बनाता हूँ और यह भी मेरे साथ संबंध बनाती है। रात को हम पार्टी करते हैं, शराब लाता हूँ मैं, चिकन लाई जाती है, उसको खाया जाता है। यह भी चिकन खाती है, शराब पीती है, मैं भी चिकन खाता हूँ, मैं भी शराब पीता हूँ और पार्टी करते हैं और हम एक दूसरे के साथ संबंध बनाते हैं। इसी तरह से चार दिन संबंध बनाते बनाते गुजर जाते हैं और फिर चार दिन गुजरने के बाद मैं इससे कहता हूँ कि अब तुम यहाँ से चली जाओ, अब मुझे ड्यूटी करने दो। लेकिन दोस्तों, वह कर्मचारी बताता है कि यह औरत जाने से मना कर देती है और कहती है कि मैं यहाँ से जाऊंगी तो मेरे पैसे दे दो। राम प्रकाश कहता है किस बात के पैसे, पार्टी मैंने करी है, शराब मैंने पिलाई है, सब कुछ तो मैंने किया है। लेकिन दोस्तों, वह औरत जिसके मन में कुछ और ही चल रहा था, वह कह रही थी कि चार दिन मैंने तुम्हारे साथ संबंध बनाए हैं, दस हजार रुपये पर डे के हिसाब से चालीस हजार रुपये मेरे तुम्हारी तरफ होते हैं, उनको दे दो। लेकिन दोस्तों, यह बात सुनकर जो राम प्रकाश होता है उसकी आंखें फटी फटी रह जाती हैं, क्योंकि उसकी औकात नहीं थी, उसकी हैसियत नहीं थी इतने पैसे देने की। अब दोस्तों, वह उससे मना कर देता कि मेरे पास पैसे नहीं हैं, तुम यहाँ से निकलो। लेकिन वह औरत कहती है कि अगर तुम पैसे नहीं दोगे तो मैं चीख चीख कर दुनिया वालों को बताऊंगी तुम्हारी करतूत के बारे में कि तुमने मुझे कि तुमने मेरे साथ चार दिन तक क्या किया है। दोस्तों, इस बात से राम प्रकाश डर जाता है और फिर वह उस औरत के बारे में थोड़ी सी जानकारी और लेता है तो उसको पता चलता है कि इस औरत का कोई अता पता नहीं है, कहाँ से आई है किसी को पता नहीं है, कौन है ना क्या इसका नाम है, तो क्यों ना मैं इसको मार करके ट्रैक पर डाल दूं जिससे कि पुलिस वालों को लगेगा कि इसने आत्महत्या की है। दोस्तों, उसके बाद होता है मौत का खूनी खेल स्टार्ट उस कमरे के अंदर। वह बाहर से कुल्हाड़ी लेकर आता है और अंदर कमरे के अंदर जाकर के वह उस औरत के ऊपर कुल्हाड़ी से वार करने लगता है। वह चिल्लाने लगती है, चीखने लगती है, लेकिन वह वार करना बंद नहीं करता है। थोड़ी देर में उस औरत के टुकड़े टुकड़े कट कट के जमीन पर गिर जाते हैं और वह तड़प तड़प कर अपने प्राण गंवा देती है। उसके बाद वह उसके टुकड़ों को, डेड बॉडी के टुकड़ों को बोरे में भरता है और उनको फिर रेलवे ट्रैक पर डाल आता है और सोचता है कि अब लोग ये समझेंगे कि इसने रेल के आगे कूदकर अपनी जान दी है।
लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता है। वह पुलिस को सारी घटना बताता है, पुलिस उसको अरेस्ट कर लेती है, उसके ऊपर मुकदमा दर्ज किया जाता है, उसको जेल भेज दिया जाता है। यानी कि वह औरत ब्लैकमेल करना चाहती थी, उसको वहां पर उसी ने सजा दे दी रामप्रसाद ने। और रामप्रसाद कानून से बचना चाहता था, चालाकी लगाना चाहता था, उसको भी सजा भगवान ने वहां पर दिलवा दी। बहुत सारे लोग जो भी ये समझते होंगे कि हम क्राइम कर जाएंगे, बचकर निकल जाएंगे, ये उनकी भूल होती है। बहुत सारे लोग क्राइम क्यों करते हैं? क्योंकि उनको लगता है कि हम जो भी ये काम करेंगे किसी को इसके बारे में कानों कान खबर नहीं होगी। लेकिन दोस्तों गलत होते हैं वो लोग, क्योंकि ऊपर वाला हर चीज़ को देख रहा होता है और ऊपर वाले की जो एल्गोरिथम होती है उसमें कहीं ना कहीं तो इस चीज़ का तोड़ निकल ही आता है। हो सकता है एक महीना पता ना लगे आपके करतूत का, हो सकता है एक साल पता ना लगे, लेकिन कभी ना कभी तो आपकी उस गंदी करतूत का पता अवश्य लगता है। ये फैक्ट है, क्योंकि भगवान ने ये सृष्टि रचाई है, इसके अंदर बहुत बड़ी बड़ी एल्गोरिथम फिट की है। तो दोस्तों पुलिस को उसकी करतूत के बारे में पता चला, उसको जेल भेजा गया, केस दर्ज किया गया। तो आप क्या कहना चाहते हो, क्या वह औरत गलत थी जिसने लालच में आकर उसको ब्लैकमेल करना चाहा, लेकिन ब्लैकमेल करने के चक्कर में उसको अपनी जान गंवानी पड़ गई? या फिर यहाँ पे वह जो कर्मचारी था, रेल का कर्मचारी राम प्रकाश, वह गलत था? क्या उसने गलती नहीं की थी? उसने एक अकेली औरत का नाजायज फायदा उठाया था। आप जो भी कुछ कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख सकते हैं, लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। दोस्तों ऐसी घटनाओं के ऊपर मैं वीडियोज बनाकर लेकर आता हूं जो कि सच्ची घटनाएं होती हैं, और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊंगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।